मेरे लेटेस्ट वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकम को दबाके और की नोडिफिकेशन को आन करने ताकि जब भी वीडियो डालू आपके पास पहले पहुंच पाए दोस्तों काफी लोग यह question पूछ रहे हैं कि क्या Microsoft Teams को free में यूज कर सकते हैं तो बिल्कुल आप Microsoft Teams को free में यूज कर सकते हों लेकिन सबसे बड़ा question यह है कि आप कौन-कौन सी features को इस free version में use कर सकते हो तो आज की वीडियो भी इसी के बारे में होने वाली है तो चलिए without wasting time start करते हैं नमश्क्राइब दोस्तों मैं हूं तरुने सिंग और आपका मेरे YouTube चैनल Mind Strikes में बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको नहीं पता कि Microsoft Teams को किस तरह यूज़ करना है तो आप मेरे चैनल पर जाकर उस playlist को चेक कर सकते हो और उसकी working को देख सकते हो जिससे आपको बहुत असान हो जाएगा Microsoft Teams को यूज़ करना और मैं आपको एक बात बता दूँ आज की वीडियो जो मैं आपके लिए लाया हूँ मुझे कीना कि YouTube कहीं पर भी ये वीडियो आपको नहीं मिलेगी जिसमें मैं बताने वाला हूँ कि Microsoft Teams की किन-किन features को आप फ्री में यूज़ कर सकते हो तो चलिए देखते हैं एक एकर के सभी features के बारे में जो के Microsoft Teams के free account के साथ आपको बिल्कुल free में मिलेगी तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं चैट और search feature के बारे में तो इसमें दोस्तों आपको कोई भी लिमिट नहीं रहती आप unlimited chat और search feature यूज़ कर सकते हो आप unlimited chat अपने friends और teachers के साथ कर सकते हो वो भी free version में तो दोस्तों आगे बात करते हैं इसकी audio video call के related तो इस free version में आप unlimited audio video calls कर सकते हो one to one और groups में और बहुत सारे आप channels use कर सकते हो जिसमें आप audio video call बिल्कुल free में use कर पाऊगे तो दोस्तों आगे बात करते हैं storage के बारे में तो storage में आपको मिल रही है free में 10GB की storage team files के लिए और उसके साथ 2GB की आपको storage मिलेगी अपनी personal files को रखने के लिए वो भी बिल्कुल free में तो आगे दोस्तों बात करते हैं office apps के बारे में तो इसमें आप बहुत सारी apps को यूज कर पाऊगे बिल्कुल free में जैसे कि आपके पास word, excel, powerpoint और one note जैसी बहुत अच्छी अप्लिकेशन्स हैं जिने आप Microsoft Teams के साथ बिल्कुल free में यूज कर पाऊगे तो दोस्तों आगे बात करते हैं business apps के बारे में तो इसमें आप जो आपको free version है इसमें अभी आप 250 प्लस application जो के business applications हैं जैसे कि Adobe, Trello और Evernote जैसी बहुत सारी applications है जिने आप free में यूज कर पाऊगे और इसका आप फैदा उठा सकोगे तो दोस्तों यह थी सारी टॉप feature जिने आप free में यूज कर पाऊगे Microsoft Teams account के साथ मुझे यकीन दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगे तो लाइक करने के लिए तो आप मेरी उस प्लेयलिस्ट को देख सकते हो जिसमें मैंने एक एक करके सभी वीडियोस बनाई है Microsoft Teams की यहां फिर नीचे आप कमेंट बॉक्स में डाल दें और मैं उसका आपको जल्दी से जल्दी रिवाट करने की कोशिश करता हूँ थैंक्यू वेरी मच